नमस्कार किसान भाईयो स्वागत है आपका जित्पुरेगरी कल्चर यूट्यूब चैनल में मैं हूँ आपका दोस्त कॉमल साहू और किसान भाईयो आज मैं आपके लाया हूँ बहुत एक खास वीडियो जिसमें आज हम जानने वाले हैं मक्के की लीप लाइट के बारे में और मक्के की बैक्टेरियल लीप लाइट के बारे में तो किसान भाईयो होता क्या है कि मक्के की लीप लाइट जो फंगस की वज़ासे होती है और जो बैक्टेरियल लीप लाइट होती है यह बैक्टेरिया की वज़ासे होती है तो किसान भाईयो कई बार हम से जानने पह ज चीछानिने में गल्ती हो जाती है ओर हम फंगिसाइट का इस्प्रेय करते हम अगու रिजल्ट नहीं मिलता है या सिर्फ या इंटिवाइट्यक का इस प्र एक zwyक्ष। और जानेंगे उसी के साथ उनके उक्चार भी तो आईए किसान भाईयो चलते हैं देखते हैं मक्के की फसल में और क्या इसके लक्षन है और क्या इनके रोक थाम है तो किसान भाईयो ये रहे हम मक्के के फसल और ये हमारे पास मक्के का पत्ता जिसमें हम देखते है किसमें क्या सिकायत है तो किसान भाईयो यह जो आपको धबा दिखाई दे रहा हैं यह मक्के का बेक्टेरियल ब्लाइट है ये बीच में सपेद होकर आसपास हलका कथाई काले रंग होते हुए फैलता है और ऐसे दब्बभे मक्के पर आते रहते हैं और फैलने लगते हैं जैसे ये इसमें भी देखिये किसान भायों इसमें बहुत लगा हुआ है तो किसान भाईयों यह जो है बैक्टेरियल लीव ब्लाइट है और इसी में किसान भाईयों मैं आपको देखाता हूँ फंगल क्या होता है यह देखिए यह फंगल ब्लाइट है किसान भाईयों मक्के की इसी पत्ते में और देखिए यह देखिए इस टाइब से अब किसान भाईयों हम जान लेते हैं इनकी रोक्थाम के बारे में और यह कॉमन ब्लाइट जो होती है किसान भाईयों मक्के में जो लगती है यह वो होती है किस टाइब सकता हो जाता है अब जान लेते हैं रहते हैं बीमारियों की रोक्थाम के बारे में तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं मक्के कि जो लीब लाइट होती साथ पेक्टेरियल लीब ब्लाइट को कंट्रोल करने में बदत करता है ये मोनोक्रोटफास की बहुत अच्छी खासियत होती है किसानवाईयों इसाइद ही आपको पहले किसी ने बताया होगा तो किसान भाईयो और दूसरी चीज आती है इसमें कि बैक्टेरियल लीब ब्लाइट का तो हमने उपाय आपको बता दिया और इसके साथ किसान भाईयो वेलिडाम आइसीन वगेरे का भी आप इस्प्रे करवा सकते हो और दूस किसान भाईयो इसमें और बड़ी कंपणियों के अच्छे अच्छे प्रोड़क्ट भी आते हैं जैसे आप ब्यास अपको कैसान भाईयो मुझे लाइक कमेंट और सेर करके जरूर बताईए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए ताकि मेरी आने वाली अगली वीडियो आपके तक जल्द से जल्द पहुंच सके